Students, welcome to you in Easily English Solution. पिछले दिनों हम लोग पढ़ रहे थे the rise of nationalism in Europe, NCERT history class ten. इसमें हम लोग पढ़े थे फ्रेडरिक सारियू के बारे में कि फ्रेडरिक सारियू जो कि एक फ्रेंच कार्टूनिस्ट थे, 1848 में उन्होंने चार चित्रों की एक श्रृंखला बनाई जिसमें उन्होंने अपने यूटोपियन विजन को एक्सप्रेस किया था। एक ऐसा विजन जो आगे चलकर आदर्शवादी सोच बन गया, एक रोल मॉडल बन गया। उन्होंने सोचा था कि दुनिया के सभी जो देश हैं जो कि छोटे-छोटे स्वतंत्र राज्यों में बटे हुए थे, विभक्त थे, वे सभी राज्य आगे चलकर एक नेशन स्टेट बन जाएंगे, एक देश बन जाएंगे। जैसा कि आप उसमें सुने थे कि कोई भी यूरोप में नेशन स्टेट नहीं था। इटली, जर्मनी, फ्रांस, जितने भी कंट्रीज थे ये सभी के सभी छोटे-छोटे राज्यों में बटे हुए थे और सभी के सभी राज्य ऑटोक्रेटिक, ऑटोक्रेटिक मोनार्की थे, मतलब निरंकुश राजतंत्र थे। आज हम लोग इससे आगे पढ़ेंगे। उन्होंने अपना चित्र में स्टैचू ऑफ लिबर्टी के सामने बहुत सारे लोगों को लगे हुए दिखलाया था और लोग जो थे अपने-अपने देशों के झंडे लिए हुए थे और देशों के झंडे से और कॉस्ट्यूम से उनकी पहचान होती थी। स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो कि आज़ादी की देवी मानी जाती हैं, उनके एक हाथों में मशाल जो कि क्रांति का प्रतीक और एक हाथ में चार्टर जो कि मानव अधिकारों का प्रतीक माना जाता है। ये चीज़ें हम लोग पढ़े थे और ऊपर से सभी देवी देवताएं देख रहे हैं, जीसस वगैरह, और लोगों को इस फ्रेटर्निटी के लिए धन्यवाद दे रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ लिए थे। आज हम लोग पढ़ेंगे इसमें आगे, जैसा कि हमने बताया था कि हम लोग वीडियो के माध्यम से कंटिन्यू रखेंगे और चार वीडियोज़ में ख़त्म कर देंगे इसको, the rise of nationalism in Europe को। तो ये मेरा नेक्स्ट वीडियो है, पार्ट टू एक तरह से समझिए। आज हम लोग पढ़ेंगे पॉइंट वन इसमें the French Revolution and the idea of nation, France की क्रांति और देश का तरीका, किस प्रकार से फ्रांस की क्रांति हुई और फ्रांस के क्रांति के माध्यम से किस प्रकार से नेशन स्टेट का फॉर्मेशन हुआ, देश बने, क्रांति का क्या योगदान है, तो इस चीज़ के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। आप एनसीईआरटी क्लास नाइन में फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बारे में पढ़ ही चुके हैं और बहुत सारी चीज़ें उससे मिलती जुलती कुछ हैं, लेकिन कुछ आगे की ओर इसमें ले गया, ले जाया गया है और बाकी तो चैप्टर डिफरेंट है, उससे कंसर्न नहीं है, लेकिन अभी ये जो पॉइंट है इसमें कुछ नाइन वाले चैप्टर से थोड़ा कंसर्न है।
देखिए, nationalism जैसा कि हम लोग पढ़े थे, राष्ट्रवाद की ये जो भावना है, यह भावना लोगों के मन के अंदर आई एक तरह से देशभक्ति के रूप में, और nationalism के माध्यम से लोगों ने नेशन स्टेट क्रिएट करने का, राष्ट्र राज्य बनाने का निर्णय लिया। और लोग चाहते थे कि हमारा देश एक ऐसा बने जिसमें कि हम सभी लोग, लोगों के पास अधिकार हो। मतलब जो रूलिंग का सिस्टम था ऑटोक्रेटिक मोनार्की टाइप का, कि राजा ही सब कुछ है, राजा जो बोल दिए वही नियम हो गया और कोई भी इलेक्टेड बॉडी नहीं था उनको कंट्रोल करने के लिए। तो लोगों ने ये सोचा कि राष्ट्रवाद की जब भावना आई तो लोगों ने ये सोचा कि हमारा देश ऐसा हो जिसमें इलेक्टेड यानी जनता के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि रहें और उन प्रतिनिधियों के माध्यम से हम क्या करें, तो उन प्रतिनिधियों के माध्यम से हम अपने अधिकारों को एक्सप्रेस करें। और इस आइडिया के साथ nationalism का शुरुआत लोगों ने किया। और ये जो nationalism की भावना आई, देखिए इसका पहली बार क्लियर एक्सप्रेशन, मतलब कैसे इसको व्यक्त किया लोगों ने पहली बार, तो लोगों ने पहली बार इसको व्यक्त किया फ्रांस की क्रांति के माध्यम से सत्रह सौ नवासी में। जैसा कि आपको याद होगा कि फ्रांस उस समय एक फुल फ्लेज्ड टेरिटोरियल स्टेट था, एक राज्य था और एब्सोल्यूट मोनार्क के अंडर में था, निरंकुश राजा के अंडर में था और लुइस सिक्सटीन उस टाइम राजा थे। The political and constitutional changes that came in the wake of the French Revolution led to the transfer of sovereignty from the monarchy to the body of French citizen. अब क्या हुआ, ये जो क्रांति हुई फ्रांस की क्रांति, तो फ्रांस की क्रांति होने के बाद पॉलिटिकल और कॉन्स्टिट्यूशनल दोनों तरह के बदलाव हुए। राजनीतिक बदलाव हुए, मतलब राजनीति वहाँ की बदल गई, पहले जैसा था राजा पर लोग डिपेंड थे, अब वैसा नहीं रहे। और संविधान एक बना, कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज हुआ। कॉन्स्टिट्यूशन ये नहीं कि राजा जो बोल दिए वही हो गया, नहीं। ये जो फ्रांस की क्रांति हुई इससे ट्रांसफ़र ऑफ सोवरनिटी भी हुई। ट्रांसफ़र ऑफ सोवरनिटी का मतलब क्या है? ट्रांसफ़र ऑफ सोवरनिटी का मतलब है कि राइट टू टेक डिसीजन, यानी डिसीजन लेने की जो क्षमता है, डिसीजन लेने की जो क्षमता है वह क्षमता बदल गई। मतलब जो राजा में डिसीजन लेने की क्षमता थी, अब वो राजा स्वतंत्र नहीं रहा। अब जनता के द्वारा चुने हुए जो प्रतिनिधि थे उन प्रतिनिधियों के माध्यम से राजा भी क्या करेंगे, उनसे राय लेंगे कोई भी डिसीजन लेने से पहले, और तब जो है अपना फैसला देंगे।
From the monarchy to a body of French citizen. देखिए यहाँ मोनार्की से मतलब कि निरंकुशवाद से, और जो body of French citizen, France के जनता के द्वारा जो चुनी हुई प्रतिनिधिमंडल है, उस तक पावर आ गई राजा की। राजा की पावर उसके द्वारा कंट्रोल की जाने लगी और इस तरह से सोवरनिटी का ट्रांसफ़र हुआ, सोवरनिटी का चेंज हुआ। The revolution proclaimed that it was the people who would henceforth constitute the nation and it and shape its destiny. मतलब कि यह जो क्रांति है, इस क्रांति ने इस बात का दावा किया, क्रांति के माध्यम से यह सिद्ध हुआ कि यह जो फ्रांस है, फ्रांस जो देश है, इस देश का भाग्य, इसका जो डेस्टिनी है, यह जनता के द्वारा बनेगी, जनता ही इसका निर्माण करेंगे, कोई राजा नहीं। ऐसा इसमें डिसीजन लिया गया। इससे ये मतलब इम्पैक्ट पड़ा, इफेक्ट पड़ा। From the very beginning the French revolutionaries introduced various measures and practices that could create a sense of collective identity among the French people. देखिए, सबसे पहले जाहिर सी बात है कि कहीं पर देश में क्रांति होगा, जो सिस्टम पहले से चला आ रहा है, मोनार्की है, राजा के ही सभी लोग अंडर में हैं और वही सुप्रीम है, तो वहाँ पर लोग, लोगों को पहले तो कन्विंस करना पड़ेगा। एक लोग तो क्रांति कर नहीं सकते हैं, पूरे देश के लोगों को कन्विंस करना है, तो पूरे देश के लोगों को कन्विंस करने के लिए बहुत लंबा समय लग सकता है। फ्रांस में तो सैकड़ों साल लग गए थे और तब जाकर लोग कन्विंस होंगे। नाइन में आपको बताया है कि इस प्रकार से जो है, कॉफ़ी हाउसेज में, कैफ़ेज में लोग बैठ बैठ कर और किस तरह से nationalism का आइडिया कुछ दार्शनिकों के माध्यम से प्रेरित होकर दूसरे कंट्रीज के बने हुए कॉन्स्टिट्यूशन, अमेरिका के जो चौदह राज्य पहले स्वतंत्र हुए थे, तो वहाँ के संविधान से प्रेरित होकर और लोगों के अंदर ही राष्ट्रवाद की भावना वहाँ फ्रांस में आई थी। ये सब चीज़ें नाइन में आप पढ़े होंगे। तो लोगों के अंदर ये जो भावना आई, तो रिवोल्यूशनरी जो थे वहाँ, वहाँ का, फ्रांस का जो क्रांतिकारी थे, इंट्रोड्यूस्ड वेरियस मेजर्स, बहुत सारे ऐसे मेजर्स, ऐसे तौर तरीके एंड प्रैक्टिसेस और प्रैक्टिस और समाज में ऐसा कुछ प्रचलन चलाए जिससे लोगों का क्या होगा, तो लोगों के अंदर कलेक्टिव आइडेंटिटी आएगी। कलेक्टिव आइडेंटिटी का मतलब साझा पहचान। जैसे कि आपको हमने पहले बताया था कि राजा के माध्यम से लोगों की पहचान होती थी कि मैं इस राज्य का प्रजा हूँ, उस राज्य का प्रजा हूँ। तो यहाँ कलेक्टिव आइडेंटिटी का मतलब एक देश होगा, नेशन स्टेट में बताया था मैंने, और उसका एक ध्वज और एक चिन्ह और उसके माध्यम से पहचान हुई लोगों की। The ideas of la patrie, the fatherland and le citoyen, the citizen emphasize the nation of united community enjoying equal rights under a constitution. देखिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ जो दिया हुआ है, ये ला पैट्री और ली सिटोयन और देखिए किस प्रकार से लोगों को यूनाइट किया गया क्रांति के लिए, एक किया गया। तो पहले तो दो सिद्धांत निकाला गया, ला पैट्री यानी फादरलैंड, यह देश पिता है, और लिसिटोयन द सिटीजन, और हम नागरिक इसके संतान हैं। तो इस बात पर पहले बल दिया गया ताकि लोगों को देश के प्रति प्रेम हो, तब लोग देश के लिए क्रांति करने को जो है उतारू होंगे। और इससे क्या होगा, तो a united community enjoying equal rights, equal rights, एक ऐसा एक यूनाइटेड कम्युनिटी का डेवलपमेंट होगा, विकास होगा, एक एकता वाले समाज का निर्माण होगा जिसमें सबकी अधिकार बराबर होगी। आप नाइन में पढ़े होंगे कि फ्रांस का जो समाज था, फ्रांस का समाज वह तीन भागों में बटा हुआ था, फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट और थर्ड स्टेट। क्लर्जी, नोबेल्टी और ये थर्ड स्टेट के लोग थे। तो अब ऐसा कुछ नहीं, क्रांतिकारियों का ये कहना था कि सभी लोग एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन बनेगा जिसमें इक्वल रहेंगे, बराबर रहेंगे, ऐसा किया गया। A new French flag the tricolour was chosen to replace the former royal standard. देखिए अब क्या हुआ, एक नया झंडा बनाया गया। और झंडा कैसा था भाई, तो ट्री कलर। हम लोग के भारत का भी झंडा ट्री कलर है, लेकिन हम लोग के झंडे का कलर दूसरा है और उन लोगों का दूसरा है। तो ऐसा एक झंडा लाया गया। पहले झंडा कैसा था, तो पहले था रॉयल स्टैंडर्ड। उस रॉयल स्टैंडर्ड के झंडे को रिप्लेस किया गया, यानी उसके जगह पर ट्री कलर झंडा लाया गया, तीन रंगों का झंडा लाया गया। उसके बाद क्या किया, क्रांतिकारी ये सब क्यों कर रहे हैं, तो क्रांतिकारी ये सब कर रहे हैं यूनिटी क्रिएट करने के लिए, लोगों के अंदर एकता की भावना, ताकि वो क्रांति के लिए तैयार हो जाए। The States General was elected by the body of citizen and renamed the National Assembly. देखिए स्टेट्स जनरल जो पहले चुने जाते थे जनता के प्रतिनिधि, लेकिन उनके पास उतना पावर नहीं रहता था। अब उनका चुनाव किया गया और उनका नाम चेंज करके नेशनल असेंबली उस सभा का कर दिया गया जो प्रतिनिधियों की सभा होगी। और यहाँ पर इनको पावर ज़्यादा दिया गया है अब, क्योंकि राजा भी इनसे डिसीजन लेंगे और ये सपोर्ट करेंगे तभी जो है फैसला देंगे। New hymns were composed, oaths taken and martyrs commemorated, all in the name of the nation. देखिए न्यू हाइमन्स वेर कंपोज्ड, नए नए राष्ट्रगीत बनाए गए, हाइमन्स कंपोज किए गए और ओथ लिए गए, शपथ लिए गए, और जो भी मार्टियर्स थे, जो भी शहीद थे, उनको कमेमोरेट किया गया, मतलब कि उनको श्रद्धांजलि दी गई, उनको जो है रिस्पेक्ट प्रोवाइड किया गया, ताकि लोग देश के नाम पर मरे भी तो उनको कोई अफसोस ना हो, देखें तो कि भाई यहाँ मरने के लिए सम्मान मिल रहा है।
A centralized administrative system was put in place and it formulated uniform laws for all citizens within its territory. अब एक सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन, केंद्रीकृत शासन व्यवस्था। पहले आपको हमने बताया था कि एक ही देश में बहुत सारे छोटे-छोटे राज्य थे और सभी स्वतंत्र थे, यहाँ तक कि सबका करेंसी भी डिफरेंट था। तो वे सब चीज़ों को एबोलिश किया गया, रिमूव किया गया और एक ऐसी सरकार बनाई गई जो कि सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट, जो कि केंद्रीकृत सरकार थी, और ऐसा सिस्टम बनाया गया, मतलब एक ही सरकार रहेगी और यूनिफॉर्म लॉज रहेगा देश में, एक जैसा नियम रहेगा इसके सभी नागरिकों के लिए। ये नहीं कि ये क्लर्जी एंड नोवेल्टी हैं तो इनको जो है टैक्स देने की कोई आवश्यकता नहीं है, जो कि पहले था। पहले क्या था तो बर्थ राइट प्रिविलेज था, उन क्लासेज में जन्म लेने वाले लोगों को टैक्स देने की कोई आवश्यकता नहीं थी। तो ऐसा अब नहीं रहेगा। अब तो देश में यूनिफॉर्म ला, यूनिफॉर्म मतलब एक जैसा नियम पूरे देश में रहेगा, छोटे-छोटे राज्यों के नियम अलग-अलग नहीं रहेंगे, क्योंकि सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन हो गया, पूरे देश में एक ही सरकार हो गई इसके सभी नागरिकों के लिए। अब देखिए, internal customs duties and dues were abolished and uniform system of weight and measures were was adopted. देखिए, जितने इंटरनल कस्टम ड्यूटीज थे, देश के अंदर लगने वाले टैक्सेज, देश के अंदर लगने वाले टैक्सेज, इंटरनल कस्टम ड्यूटीज, मतलब देश में ही जब छोटे-छोटे राज्य होंगे तो सभी अपना अपना टैक्स लगाएंगे, सबका रेट भी डिफरेंट था, ये मिलेगा चीज़ आगे इसी चैप्टर में। तो इन सभी चीज़ों को एबोलिश किया गया, समाप्त किया गया और एक uniform system of weight and measure देखिए दिया है। वेट के लिए वेट भी अलग-अलग था सबका, सभी राज्यों का एक ही देश के अंदर, सोचिए कैसा होता होगा। तो ये सबको यूनिफॉर्म कर दिया गया, एक कर दिया गया। इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा ये होगा कि जो भी व्यापार हो रहा है देश के अंदर, ट्रेड हो रहा है, व्यापारी एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जा रहे हैं, तो सबका मेजरमेंट ही, बाट ही तोलने का डिफरेंट रहेगा, तो बहुत ही प्रॉब्लम होगी खरीद बिक्री करने में। तो इस प्रकार से जो राशनल जो सिस्टम हो गया, जो एक यूनिफॉर्म सिस्टम हो गया, इससे व्यापार करने में व्यापारियों को बहुत ही सुविधा मिलने लगी। Regional dialects were discouraged and French as it was spoken and written in Paris became the common language of the nation. अब देखिए, फुली यूनिटी क्रिएट करने का प्रयास किया जा रहा है। पहले तो शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई, देश को पिता बताया गया, उसके बाद जो है कस्टम ड्यूटी एबोलिश किया गया, यूनिफॉर्म सिस्टम लगाया गया, नेशनल असेंबली बनाया गया। और यहाँ पर अब क्या कर रहा है, तो जितने भी रीजनल डायलेक्ट्स थे, जाहिर सी बात है एक ही देश में बहुत सारी छोटी-छोटी भाषाएं होती हैं, भारत में भी है, बहुत सारी भाषाएं हैं, तो एक भाषा किया गया, उसी की मान्यता दी गई। जैसे हम लोगों की राष्ट्रीय भाषा हिंदी है, तो वैसे ही जो वहाँ की भाषा थी फ्रेंच, जो कि जैसा, जैसा कि वो पेरिस में बोला जाता था, उसका भी बहुत सारा फॉर्म था, लेकिन जो पेरिस में बोला जाता था वैसा जो फॉर्मूला जो भाषा था वही कॉमन लैंग्वेज बन गया पूरे देश के लिए, नेशनल लैंग्वेज बना दिया गया, ताकि सभी लोग एक जैसा भाषा भी बोलेंगे तो एक समझेंगे एक दूसरे को, समझ रहे हैं किस तरह से यूनिटी क्रिएट करने का प्रयास किया जा रहा है। The revolutionaries further declared that it was the mission and the destiny of the French nation to liberate the peoples of Europe from despotism, in other words to help other peoples of Europe to become nations. अब देखिए, फ्रांस के जो क्रांतिकारी थे वो ये नहीं सोचे कि हम आज़ाद हो जाएंगे, हमारा ऐसा जैसा सोच रहे हैं वैसा देश बन जाएगा और Europe के सभी देशों को छोड़ देंगे, नहीं, बल्कि उन लोगों ने तो फर्दर डिक्लेयर्ड, आगे ये डिक्लेयर किया कि हम लोगों का जो मिशन है, जो मिशन वो क्या होगा, मिशन ये होगा कि हम लोग डेस्टिनी को, जो फ्रांस की जो डेस्टिनी है, नेशन बनाने का, एक देश बनाने का जो भाग्य है, फ्रांस के भाग्य के साथ Europe के लोगों का भाग्य जुड़ा हुआ है। और Europe के लोगों को, जब फ्रांस के लोग स्वतंत्र हो जाएंगे तो इन लोगों की जिम्मेवारी होगी कि पूरे Europe को हम डिस्पोटिज्म यानी कि वंशवादी जो शासन है, ये राजा के बाद उनके बेटा, उनके बाद उनके बेटा, तो इस प्रकार की इन योग्यता के आधार पर जो शासन नहीं हो रहा है, केवल क्या हो रहा है, तो केवल ये जो डिस्पोटिज्म है, डिस्पोटिज्म में होता था बस राजा हैं तो उन्हीं के वंश से बनेगा कोई, तो इसको हम लोग समाप्त करेंगे, पूरे Europe से समाप्त करेंगे और पूरे Europe के देशों को नेशन स्टेट बनाएंगे, ऐसा फ्रांस के लोगों ने डिसाइड किया। When the news of the events in France reached the different cities of Europe, students and other members of educated middle classes began setting up Jacobin clubs. अब जाहिर सी बात है, इतनी बड़ी घटना होगी और इसकी खबर जब पूरे Europe में फैलेगी तो सभी देश में राजाओं का ही शासन था, और राजा तो चुप बैठने वाले हैं नहीं, लेकिन लोग भी चुप बैठने वाले नहीं हैं। लोग भी जब सुनेंगे कि उस देश में इस प्रकार की सुधार हो रही है तो हम लोग भी करें भाई। तो जब ये फ्रांस की खबर पहुंचती है Europe के अलग-अलग सिटीज़ में, अलग-अलग शहरों में, तो जो भी स्टूडेंट्स थे और भी अदर जो मेंबर्स थे, ये मिडिल क्लास के, एजुकेटेड मिडिल क्लास, पढ़े लिखे जो मिडिल क्लास था उसमें लॉयर्स, टीचर्स इत्यादि थे, तो उन लोगों ने क्या किया, तो जैकोबिन क्लब बनाना शुरू किया। ये जैकोबिन क्लब क्या है भाई, तो एक तरह से ये क्रांतिकारी संगठन है, रिवोल्यूशनरी एक बड़ी है। तो उन लोगों ने बनाना शुरू किया क्रांति करने के लिए फ्रांस के तर्ज पर, यानी फ्रांस छोड़कर यूरोप के दूसरे देशों में। Their activities and campaigns prepared the way for the French armies which moved into Holland, Belgium, Switzerland and much of Italy in 1790s. जाहिर सी बात है उनकी इन एक्टिविटीज़ को देखकर, क्योंकि फ्रांस की आर्मी या फ्रांस की जो सरकार थी, क्रांतिकारी जो थे, वो तो पहले ही डिसीजन ले चुके थे कि हम क्या करेंगे, हम अपना सरकार बना लेंगे, तो यूरोप के दूसरे लोगों को भी अपने तरह की हम बनाएंगे। तो उन लोगों ने क्या किया भाई, उन लोगों ने ये किया कि उन लोगों ने अपने देश की आर्मी को भेजना शुरू किया उन देशों में, क्योंकि देख लिया कि इस आर्मी को सपोर्ट करने वाले ये जैकोबिन्स क्लब वाले उन देशों में तैयार हो गए हैं। तो इसी से एक वे तैयार हुआ, एक रास्ता तैयार हुआ फ्रांस आर्मी को उन देशों के अंदर घुसने में। किन देशों के अंदर फ्रांस की आर्मी घुसी, यानी क्रांतिकारियों की सरकार फ्रांस में जो है बन गई, तब तो आर्मी उसके अंडर में आ गया। तो होलैंड में, बेल्जियम में, स्विट्जरलैंड में और इटली के अधिकांश भागों में 1790 में फ्रांस की आर्मी जो है पहुंच गई। With the outbreak of the revolutionary wars, the French armies began to carry the idea of nationalism abroad. और देखिए, आउटब्रेक ऑफ रिवोल्यूशनरी वार्स, ये क्रांतिकारी जो युद्ध है, युद्ध फूट पड़ा, युद्ध की शुरुआत हो गई। और जो फ्रांस की जो आर्मी थी, इसने nationalism की आइडिया, राष्ट्रवाद का जो आइडिया था, फ्रांस के साथ साथ एब्रोड यानी कि विदेशों में, दूसरे देशों में लेकर जाना शुरू कर दिया, यानी अपने क्रांतिकारी तौर तरीकों का मशाल वाहक बनी फ्रांस की जो आर्मी थी। देखिए ये मैप दिया हुआ है कि उस टाइम से किस प्रकार से सभी देशों की बाउंड्रीज थी। देखिए यहाँ पर, हम्म, within the wide swath of territory that came under his control, Napoleon set about introduce, introducing many of the reforms that he had already introduced in France. देखिए अब यहाँ पर क्या किया है, नाइन में थोड़ा डिटेल्ड दिया है कि क्रांतिकारी जो क्रांति करके सरकार बनाए उनके बारे में दिया है, और उसके बाद नेपोलियन किस प्रकार से माने डायरेक्टरी रूल वे लोग लाए थे, डायरेक्टरी रूल में गड़बड़ी थी और उसका फ़ायदा उठाकर फ्रांस जो वहाँ का फ्रांस का सेनापति था नेपोलियन बोनापार्ट, वह बन गया खुद ही सभी लोगों को रिमूव करके और राजा बन गया सेना के शक्ति से। तो ये चीज़ों को काट दिया है, डायरेक्ट दे दिया है। यानी ये जो क्रांतिकारी सरकार बनाए इतना कुछ करके, इनके सरकार को रिमूव करके और नेपोलियन फिर बन गया वहाँ का खुद जो है राजा बन गया, तो वो तो मोनार्क हो गया फिर। यानी एक बार आया, अ, उस तरह का सरकार कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की और फिर से मोनार्की बन गया। तो इसने क्या किया नेपोलियन ने, एक जो अपना क्षेत्र या फ्रांस जो उसके अंडर में आता था और उसके बाद जो दूसरे क्षेत्र जो कि उसके कंट्रोल में आते थे नेपोलियन, वहाँ पर भी बहुत सारे बदलाव, बहुत सारे सुधार, इंट्रोड्यूसिंग मैनी चेंजेज, बहुत सारे सुधारों को इंट्रोड्यूस किया, वहाँ लगाना शुरू किया। जो कि फ्रांस में लगाया था वही बदलाव उन देशों में भी जो उसके अंडर में थे, अगल बगल के देश छोटे छोटे, वहाँ भी लगाया। Through a return to monarchy Napoleon had no doubt destroyed democracy in France, but in the administrative field he had incorporated revolutionary principles in order to make the whole system more rational and efficient. जाहिर सी बात है कि नेपोलियन जो वहाँ का मोनार्क बन गया, तो इसमें तो कोई संदेह था ही नहीं कि मोनार्क बनते ही उसने क्या कर दिया था, फ्रांस में डेमोक्रेसी को समाप्त कर दिया था, वहाँ का लोकतंत्र समाप्त हो गया। लेकिन नेपोलियन एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड में, शासन चलाने के क्षेत्र में बहुत सारे रिवोल्यूशनरी प्रिंसिपल को ही लगाया था। यानी जो क्रांतिकारी करना चाहते थे, जो उनका जो प्रिंसिपल था रिवोल्यूशनरीज का, वही सब सुधार नेपोलियन भी करना शुरू किया और पूरे के पूरे यूरोप के सिस्टम को एक रैशनल सिस्टम बना दिया। मतलब एक जैसा पूरे वहाँ यूरोप में नहीं, मतलब फ्रांस के किंगडम में एक जैसा लगा दिया नियम कानून। यानी कि एक जैसा क्या रहेगा, वेट और मेजरमेंट का सिस्टम रहेगा, एक करेंसी रहेगा, एक रूल रेगुलेशन सबके लिए रहेगा। ये the civil code of 1804, usually known as the Napoleonic Code, did away with all privileges based on birth, established equality before the law and secured the right to property. देखिए क्या किया इसके लिए नेपोलियन ने सबसे पहले, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन भी राइज होता है। नेपोलियनिक कोड पूछा जाता है या इसी को सिविल कोड भी बोलते हैं। नेपोलियन ने बनाया 1804 में सिविल कोड, इसी को नेपोलियनिक कोड बोलते हैं। तो एक नियम बनाया, नियम में क्या किया, तो सबसे पहले जो जितने भी प्रिविलेजेस बेस्ड ऑन बर्थ थे, जन्म सिद्ध अधिकार थे कि इस राज खानदान में मैंने जन्म ले लिया तो हमारे पिता राजा हैं तो हम ही राजा बनेंगे, ये एक बर्थ राइट प्रिविलेज। या दूसरा बर्थ राइट प्रिविलेज कि नोवेल्टी और क्लर्जी में हैं आप तो आपको टैक्स देना ही नहीं है किसी तरह का, ये भी बर्थ राइट प्रिविलेज। और भी बर्थ राइट प्रिविलेज कि जैसे था वहाँ के सामंतों को कि वहाँ के जो भी नीचे तबके के लोग हैं उनके खेतों में काम कर रहे हैं उनसे फ्री में भी काम करवाएंगे, तो इस तरह की, तो इन सभी चीज़ों को पहले नियम लगाकर, नेपोलियनिक कोड लगाकर नेपोलियन ने समाप्त कर दिया। और इक्वलिटी बिफोर लॉ यानी नियम कानून के सामने सभी लोग बराबर हैं, ऐसा वह नियम लाया।
और इसके तहत ये किया। आपसे ये पूछा जा सकता है कि what did the, what did Napoleon do with help of civil code of 1804, तो ये सारे आंसर्स होंगे। तो राइट टू प्रॉपर्टी, सबको संपत्ति का अधिकार नहीं था रखने का, तो ये भी जो है प्रोवाइड किया, जो जिसके पास जितना संपत्ति वो रख सकता है। This code was exported to the regions under French control, और सिर्फ फ्रांस में नहीं, जो भी रीजन फ्रांस के कंट्रोल में थे उन देशों में भी इस नियम को लागू किया गया, वहाँ भी एक्सपोर्ट किया गया इसको। In the Dutch Republic, in Switzerland, in Italy and Germany, Napoleon simplified administrative divisions, abolished the feudal dues and freed peasants from serfdom and manorial dues. देखिए, नेपोलियन डच रिपब्लिक में, स्विट्जरलैंड में, इटली और जर्मनी में, ये सारे जो कि किंगडम्स जो नेपोलियन के अंडर में थे, तो उन जगहों पर क्या किया, वहाँ पर भी नेपोलियन ने वहाँ पर सिंप्लीफाइड कर दिया एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को, यानी कि जो शासन चलाने का तरीका है उसको सामान्य कर दिया। जो डिवीजन था, बंटवारा था आपस में छोटे-छोटे, तो उनको भी हटा कर एक कर दिया। और जो फ्यूडल ड्यूज था, फ्यूडल सिस्टम था, फ्यूडल सिस्टम का मतलब फ्यूडल लॉर्ड्स होते थे, जैसे कि भारत में ज़मींदार, तो उनको भी टैक्स देना पड़ता था, मतलब किसानों को, तो इसको समाप्त कर दिया फ्यूडल सिस्टम को, ज़मींदारी रहेगा ही नहीं। और जो भी पीजेंट्स सर्फडॉम देते थे और मैनोरियल ड्यूज देते थे, सर्फडॉम क्या है, मैनोरियल ड्यूज क्या है? सर्फडॉम एक सिस्टम था, जैसे कि फ्यूडल लॉर्ड्स थे वैसे ही सर्फ्स थे, यानी सर्फ Europe के कुछ भागों में थे तो कुछ भागों में ये फ्यूडल लॉर्ड्स कहलाते थे। तो <clears throat> मैनोरियल ड्यूज क्या होता था, ये वही मैन्यूर होते थे और, अ, कोलोन्स भी होते थे, विभिन्न प्रकार के, मतलब वहाँ होते थे इस तरह के सामंत। और वे क्या होते थे, वे ज़मीनों के मालिक होते थे। छोटे-छोटे जो किसान हैं उनके अंडर में रहेंगे और वे लोग क्या करेंगे, तो वे ज़मीनों पर पहले उनको भी टैक्स देंगे, चर्च को भी टैक्स देना होता था धार्मिक कर, और राजा को भी टैक्स देंगे, तो तीन को टैक्स देना है। लॉर्ड को भी, जो ज़मीन का मालिक है, चाहे वो सर्फ हो या वह, वह फ्यूडल लॉर्ड हो, तो सामंतों को दिया जाने वाला एक तरह से कर जो था मैनोरियल ड्यूज था, और चर्च को दिया जाने वाला टैक्स टाइद कहलाता था, धार्मिक कर, कर इन लोगों को देने वाला ये था मैनोरियल ड्यूज। टाइल भी एक था जो स्टेट को दिया जाता था।
तो इन सभी चीज़ों को समाप्त कर दिया। In the towns too guild restrictions were removed. देखिए गिल्ड रेस्ट्रिक्शन क्या है, इसको इन चीज़ों को जब तक नहीं समझेंगे आप तो history कुछ समझ ही नहीं सकते हैं कि क्या है। गिल्ड रेस्ट्रिक्शन क्या होता था, तो गिल्ड होता था ग्रुप ऑफ मर्चेंट्स, व्यापारियों का समूह, व्यापारियों का समूह। तो वे लोग क्या करते थे, जैसे जिस शहर में जिन व्यापारियों का एक खास ग्रुप है, जिन जिन चीज़ों को बेचने का, तो उन्हीं व्यापारियों का दबदबा चलता था राजा के ऑर्डर से। मतलब कि उस शहर में वही व्यापारी चीज़ों को बेच सकते हैं, बाकी कोई भी नहीं बेच सकता है दूसरी जगह का व्यापारी आकर। तो गिल्ड का रेस्ट्रिक्शन कहा जाता था यही, मतलब प्रतिबंध कि दूसरे आएँगे नहीं, बेचेंगे नहीं, उन्हीं का बिक्री होगा। तो कहीं का व्यापारी कहीं जाकर कोई सामान नहीं बेच सकता था, अगर बेचेगा भी तो गिल्ड से परमिशन लेना है और उसको टैक्स ज़्यादा मात्रा में देना पड़ेगा। तो ये जो गिल्ड रेस्ट्रिक्शन के चलते बहुत सारे ट्रेड नहीं हो पाते थे, तो इन रेस्ट्रिक्शंस को भी नेपोलियन ने समाप्त कर दिया। Transport and communication system were improved. जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम था, आवागमन का साधन और कम्युनिकेशन का सिस्टम, इसको भी सुधार दिया, अच्छा कर दिया। Peasants, artisans, workers and new businessman, मतलब कि जो किसान थे, कलाकार थे, काम करने वाले लोग थे, या नए नए जो व्यापारी वर्ग थे, enjoyed a new found freedom. ये सभी लोग एक नए तरह से उनको फ्रीडम मिली थी, आज़ादी मिली थी, ये सब हुआ था सुधार। तो, तो इस नई नई मिली आज़ादी को एंजॉय किया उन लोगों ने, उनको बहुत ही अच्छा लगा। Businessman and small scale producers of goods in particular began to realize that uniform laws, standardized weight and measures and a common national currency would facilitate the movement and exchange of goods and capital from one region to another. देखिए अब ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। ये जो बिजनेसमैन थे या जो स्मॉल स्केल प्रोड्यूसर्स थे, छोटे-छोटे चीज़ों को बनाने वाले जो लोग थे और मतलब कुटीर उद्योग वाले, कॉटेज इंडस्ट्री वाले, इन लोगों ने ये जो यूनिफॉर्म सिस्टम था, एक जैसा ये नियम लगा, तो इसको, अ, इंजॉय किया, उनको बहुत ही सुविधा मिली व्यापार करने में, झंझट खत्म हो गया और एक स्टैंडर्डाइज वेट हो गया, मेजर हो गया, हर जगह जो तौलने की जो प्रणाली है एक रहेगी, नापने का जो गेज है एक रहेगा, नहीं तो मीटर भी बराबर नहीं था, अलग-अलग था, किसी का बड़ा है तो किसी का छोटा है, ऐसा रहता था। एक कॉमन नेशनल करेंसी, करेंसी भी एक नेशनल हो गया, पूरे देश में एक चलेगा, राजाओं के सिक्के नहीं चलेंगे अलग-अलग, एक ही देश में बीस तरह के सिक्का, वो सब भी चीज़ मिलेगा आपको, कैसे तीस तरह का सिक्का था और उसको दो तरह का बनाया गया, ये सब चीज़ जुल वेरिन के बारे में पढ़ेंगे तो आप।
तो इससे क्या हुआ, movement of exchange of goods, वस्तुओं का अदला बदली, खरीद बिक्री और वस्तुओं को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, और या जो मूवमेंट ऑफ कैपिटल हो, जो पैसा है उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, वन रीजन टू अनदर, तो इसमें बहुत ही सुविधा मिली व्यापारियों को, क्योंकि कोई भी रीजन वाइज रेस्ट्रिक्शन है ही नहीं। किस तरह डिफरेंट डिफरेंट जो है कॉइन्स होने के चलते और वेजर मेजरमेंट ऑफ वेट मेजर और ये नापने वाली जो प्रणाली डिफरेंट होने के चलते व्यापारियों को प्रॉब्लम होता था, टैक्स वगैरह हर जगह लिया जाता था करीब फाइव परसेंट, और जोड़ घटाव में लंबा समय लगता था। ये सारी चीज़ें आप पढ़ेंगे आगे। हाउएवर देखिए इतने तो बदलाव कर दिया नेपोलियन, और खुश भी लोग हैं फ्रांस में नहीं उसके अगल बगल के राज्यों में भी, लेकिन देखिए ये खुशी ज़्यादा देर तक नहीं रहेगी, ज़्यादा देर तक ये खुशी नहीं रहेगी। कैसे नहीं रहेगी, क्या होगा, देखिए आगे इसमें दिया हुआ है। क्यों इतना होने के बाद भी राजा को पसंद नहीं किया। फिर in the areas conquered the reactions of the local populations to French rule were mixed. Initially, in many places such as Holland and Switzerland, as well as in certain cities like Brussels, Amiens, Milan and Warsaw, the French armies were welcomed as harbingers of liberty. देखिए क्या हुआ कि जैसे जो भी क्षेत्र फ्रांस के द्वारा कंक्वेर्ड किए गए थे, जीते गए थे, तो वहाँ पर जो रिएक्शन था लोकल लोगों का वह मिक्स था फ्रेंच रूल के प्रति, फ्रांस की जो है नियम के प्रति, क्योंकि कुछ लोग खुश भी थे और कुछ लोग खुश नहीं भी थे। शुरू में तो बहुत सारे जगहों पर जैसे कि हॉलैंड में और स्विट्ज़रलैंड में और आपको ब्रुसेल्स में और मिलान, मियांज, मिलान, बरसाओ, ये सारी चीज़ें जगहों का नाम दिया है। तो इन सभी जगहों पर फ्रांस की आर्मी को स्वागत किया गया। किस तरह से? हरबिंजर्स ऑफ लिबर्टी के रूप में, यानी आज़ादी के मसाल वाहक के रूप में। ये आज़ादी के मसाल को एक तरह से ढोने वाले, ये आज़ादी की प्रेरणा देने वाले ये क्रांतिकारी है, ये बहुत ही अच्छे लोग हैं और बहुत अच्छा नियम ला रहे हैं। But the initial enthusiasm soon turned to hostility as it became clear that the new administrative arrangements did not go hand in hand with political freedom. देखिए लेकिन क्या हुआ, ये जो इनिशियल इंथुइज्म था, जो शुरू का उत्साह था, एक तरह से यह उत्साह बेचैनी में बदल गया, असंतोष में बदल गया, क्योंकि अब तो ये साफ हो गया था कि ये जो नया एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है, ये जो अरेंजमेंट्स है, इस अरेंजमेंट में हम लोगों को पॉलिटिकल फ्रीडम नहीं मिलने वाली है। जाहिर सी बात है, राजनीतिक रूप से हम लोगों को स्वतंत्र नहीं है। उस समय राइट टू वोट नहीं था लोगों को, और राजा के शासन में तो रहेगा भी नहीं।
जनता अपना डिसीजन तो राजा से मनवा नहीं सकती है, जो कर रहा है तो कर रहा है, सही कर रहा है तो खुश हैं, नहीं तो कल को ख़राब भी करेगा, हम नहीं चेंज कर सकते हैं। तो इस चीज़ का जो लैक फील किया लोगों ने, तो सोचा कि भाई ये तो पॉलिटिकल फ्रीडम यहाँ नहीं है और हम लोग क्या करना पड़ेगा, तो हम लोगों को चेंज करना पड़ेगा इसको, क्योंकि आगे कुछ गड़बड़ी भी किया नेपोलियन ने। देखिए क्या क्या किया, इंक्रीज टैक्सेशन, टैक्स को बढ़ा दिया। सेंसरशिप, सेंसरशिप क्या था, कोई भी चीज़ें छापना है तो राजा से पहले परमिशन लेना है कि राजा के खिलाफ तो नहीं आप लिख रहे हैं, और राजा परमिशन देगा तभी आप छाप सकते हैं। यहाँ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है ना डेमोक्रेसी में, जैसे इंडिया में कुछ भी लिख सकते हैं, सरकार के खिलाफ भी यदि गलती कर रही है तो, तो ऐसा कुछ वहाँ नहीं था सेंसरशिप में। उसके बाद forced conscription into the French armies, conscription जबरन भर्ती करना सेना में, फोर्स्ड कंस्क्रिप्शन जबरन फ्रांस के आर्मी में जितनी ज़रूरत होती थी लोगों को जो है भर्ती कर लिया जाता था। और क्यों भर्ती करता था कि यूरोप के जो रेस्ट जो पार्ट्स हैं, जो बाकी के भाग हैं, उनको जीतने के लिए ज़्यादा सेना होगा तो हम और भी देशों को जीतेंगे सेना के बल पर, और और भी देशों को मिला लेंगे अपने राज्य में। इसलिए all seem to outweigh the advantages of administrative changes. ये सारी की सारी जो चीज़ें जो गलत गलत काम आगे में किया, जितने भी सुधार किया था शुरू में, उन सब पर भारी पड़ गए ये सब, और जनता की सोच बदल गई और जनता फिर डिसलाइक करने लगी नेपोलियन के रूलिंग को। देखिए तो पॉइंट वन हमारा ये जो समाप्त हो गया है, और आगे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे the making of nationalism in Europe, Europe में किस प्रकार से राष्ट्रवाद हुआ। तो यहाँ पर दो मेजर क्वेश्चन राइज होता है इस जो पूरे हम लोग ये पढ़े सेक्शन। एक तो ये कि how did the revolutionaries of France try to create the feeling of unity in the people of France. France के लोगों के अंदर किस प्रकार वहाँ के क्रांतिकारियों ने एकता की भावना पैदा करने का प्रयास किया। अब इस प्रश्न का उत्तर आप जो है खुद खोजेंगे या सोचेंगे इसमें कि क्या क्या किया, जैसा कि हमने इस वीडियो में बताया भी है। और दूसरा जो है इसमें क्वेश्चन राइज होता है दूसरा की नेपोलियनिक कोड के बारे में, what did Napoleon do with the help of Napoleonic code. ठीक है, तो आज के लिए हम इतना ही रहने देते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे आगे का जो है पॉइंट टू के साथ। और आप देखते रहिए इजीली इंग्लिश Solution. धन्यवाद।